रसाइनिक खाद वा जैविक खाद दुतिय विश्वयुद के बाद पस्चिमी देशों के हतियार और विशाफ्त रसाइन बनाने वाले कार खाने बंध होने के कगार पर पहुँच गए थे जिसके कारण पस्चिमी देशों को काफी आर्थिक नुकसान हो रहा था इन देशों ने इस आर्थिक संकट से बचने के लिए एक योजना के तहट उन कारखानों में रसाइने खाद तथा कीट नाशक बनाना शुरू कर दिया इन रसाइने खादों वा कीट नाशकों के द्वारा क्रिशी उतपादन को बढ़ाने की बात कर हरित क्रांती नाम का एक छद मज्याल बुना भूले भाले किसान अधिक उतपादन के लालच में फस कर रसाइने खाद वा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगे बैलों की जगा ट्रैक्टर से जुताई होने लगी शुरुवात में कम रसायने खादों के प्रियोग से अधिक उत्पादन हुआ धीरे धीरे रसायने खादों के प्रियोग के कारण भूमी की उर्वरा शक्ति छीन होने लगी जिसकी वजह से उत्पादन घटने लगा तथा फसले कमजोर होने लगी फसलों के कमजोर होने के कारण उनमें रोग वा कीट लगने लगे रोग वा केटों से फसल की सुरक्षा के लिए और अधिक कीट नाशकों का प्रियोग होने लगा एक तरफ ज्यादा उतपादन के लिए अधिक रासायने खादों का प्रयोग होने लगा वहीं दूसरी तरफ फसलों को रोग वा कीटों से बचाने के लिए अधिक विशात कीट नाशकों का प्रयोग बढ़ गया जिसके कारण उत्पादन लागत बढ़ी और किसान को लाप कम होने लगा बलकि छोटे किसान कर्ज में डूबने लगे धीरे धीरे भूमी की उर्वरा शक्ति क्षेन होने से भूमी बंजर होने लगी रसायनिक खाद वा कीट नाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गए तथा जलवाईयू भी प्रदुशित हो गई जिसके कारण मानव पशुपक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव बढ़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है मानव स्वास्थे पर रसायनिक खादों के पड़ने वाले प्रभाव को आप ऐसी समझे जब किसान फसल में रसायनिक खाद डालता है तो रसायनिक खाद में उपस्थित विशाक्त रसायन जल में घुल कर सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचुए वा सूक्ष्म जिवाणूं को मार देता है विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की अर्वारा शक्ती नश्ट हो जाती है तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है रसायने खादों के विशाक्त रसायन पानी के माध्यम से अन्य खनीजों के साथ फसल के अंदर पहुँच कर फसलों को विशाक्त बना देते हैं बाद में जब खादान के रूप में मनुष्य या अन्य पशूइने खाते हैं तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं तथा मनुष्य के अंदर तरहां-तरहां के रोग उत्पन करते हैं। जब हम जैविक खाद का प्रियोग जाती है जिससे भूमी की उर्वरा शक्ती बढ़ती है तता भूमी चिद्र युक्त एवं भुर भुरी हो जाती है जिससे वायू और प्रकाश भूमी के अंदर गहराई तक प्रवेश करते हैं जिसके कारण भूमी में तापमान एवं आदरता का संतुलन बना रहता है और फसले मजबूत होती हैं। फसलों का कम लागत में बचाव हो जाता है।